राइपूर के हिस्ट्री सीटर संजय रक्सेल को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पुलिस ने बताया कि संजय वहुँ दिनों से फिरार चल रहा था जिसकी पुलिस को तलाश थी शुक्रवार को संजय को मौधा पारा इस्थित उसी के घर से गिरफतार कर लिया गया है पुलिस ने बताया कि संजयर अक्सेल नबालिकों का गैंग बना कर उनसे गांजा तसकरी एवं अन्या प्राध करवाता था जिसके बाद पुलिस उसकी तलाश कर रही थी लेकिन वह फरार चल रहा था पुलिस लगातार उसे ट्रैस कर रही थी कभी उसका लोकेशन राजनान गाउं तो कभी कहीं और बताता था लेकिन पुकता जानकारी मिलने के बाद संजयर अक्सेल को उसी के घर मोधा पारा से गिराफतार कर लिया गया है गिराफ्तार करने के बाद संजर अक्सेल का जुलूस भी निकाला गया और उसे पैदल मार्च करवाते हुए कोत्वारी थानिल लाया गया है कार्यवाही में आजाच और चौक CSP अंकीता शर्मा भी शामिल है काफी दिनों से पुलिस को उसकी तलाश थी काफी सारे मामलों में उसकी तलाश जारी थी उसके खिलाफ 307 जैसे गंभीर प्रकरणों में अपराद दर्जे थे और वो नबालिकों से जिस प्रकार का क्राइम एक्टिविटीज करवाते थे और जो गांजे की वो काम कर रहे थे तो उसको देखते हूं उनकी तलाश थी और नहीं ढूंडा गया उनके घर से उन्हें पकड़े हैं और उनके सांथ गांजा और चरस बरामत की गई है मैं पहले भी कुछ अपरादिक मामली इसको पर दर्जे हैं? हाँ खम तरही में 307 का मामला दर्जे हैं और भी कुछ मामले हैं जो मोधा पारा में दर्जे हैं उसके खिलाफ पर पुलिस ने अंतिता उसे एक जन्वरी को गरफतार कर लिया